दोस्तों आज की इस वीडियो में फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों देख लीजिए मेरे पास जो एक रेडमी का हैंडसेट है, redmi note 8 इसका मॉडल नंबर है दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं बैक में कुछ ऐसा आपको दिख जाएगा व्यू। और दोस्तों इसका जो display है बिल्कुल मतलब सही है, सारा कुछ जो इसमें दिखा रहा है दोस्तों, लेकिन इसमें जो दोस्तों टच वर्किंग नहीं कर रहा है। इसमें जो टच जो हम लोग काम करते हैं, जो हम लोग ऐसे स्लाइड वगैरह करते हैं दोस्तों, तो इसमें जो सही तरीके से प्रॉपर वर्क नहीं कर रहा है यहाँ पर दोस्तों। इस केसेस में जो आपको पूरा पूरा फोल्डर को चेंज करना पड़ता है, ठीक है। अगर आपका display बिल्कुल सही है दोस्तों और आपका टच वर्क नहीं कर रहा है तो उस केसेस में दोस्तों आपका पूरा का पूरा फोल्डर सेट मतलब चेंज करना पड़ेगा। क्योंकि दोस्तों देख लीजिए हमारे पास जो फोल्डर है सी एस टू क्राउन का फोल्डर है दोस्तों। दोस्तों इसमें जो है टच इस तरह लगता नहीं है, ठीक है। फोल्डर के अंदर जो टच इस तरह नहीं लगता है। ऊपर जो हमारा जो होता है दोस्तों ब्लैक कलर का हमारा नॉर्मली जो गिलास होता है फ़ोन के अंदर, जो टच गिलास जिसको हम लोग बोलते हैं वो होता है। बहुत भाई लोग समझते हैं कि भाई वही हमारा टच है, तो वो नहीं होता दोस्तों। पहले का फ़ोन पे अधिकतर मॉडल पे आ रहा था, ठीक है, जो टच और display जो अलग अलग पीसी बोर्ड से कनेक्ट होता था और वहाँ पर हम लोग जो इसको चेंज भी कर लेते थे आसानी से, display को अलग टच को अलग हम लोग वहाँ पर जो दोस्तों आसानी से चेंज करते थे। लेकिन अभी के मॉडल पे जो है नहीं आ रहा है। अगर आपका फ़ोन का जो है टच वर्क नहीं कर रहा है दोस्तों तो आपको पूरा का पूरा फोल्डर को ही चेंज करना पड़ेगा। सेम वैसा प्रॉब्लम दोस्तों इस फ़ोन पे भी है, देख लीजिए redmi note 8 phone इसके देख सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और मैं आपको जो है फोल्डर का प्राइस भी जानकारी देने वाला हूँ, कितना रुपये इसका प्राइस हो सकता है। बहुत भाई लोगों का मन में डाउट होता है कि भाई हमारा display टूट गया है, लेकिन जब हम इसको मार्केट में चेंज करवाएंगे तो कितना रुपया खर्चा आ सकता है हमारे फ़ोन के अंदर में, वो सारे कुछ आपका भाई आपको आज की इस वीडियो में बताने वाला है, तो वीडियो में एंड तक बने रहना। चलिए दोस्तों हम लोग जो है इस वाले फोल्डर को लगाना पहले सीखते हैं और साथ ही साथ मैं आपको प्राइस की भी जानकारी देने वाला हूँ। होलसेल प्राइस कितना रुपया दुकानदार आपके फ़ोन पर लगा के ये वाला फोल्डर का आपसे कितना रुपये पे कर सकते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों आपको सबसे पहले जो है ये वाला ग्लास को निकाल लेना है। देख लीजिए ये हमारा बैक गिलास है, आपको इसको आराम आराम से निकाल लेना है, क्योंकि देख लीजिए मैंने पहले जो है इसको निकाल दिया था और ऊपर में जो है ऐसे ही रखा हुआ है नॉर्मली। दोस्तों जब बैक ग्लास को खोलेंगे तो आपको जो है बैक ग्लास को ज़्यादा ऊपर नहीं करना, नहीं तो आपका फिंगरप्रिंट सेंसर का जो फ्लेक्स होता है वो टूट सकता है। तो यहाँ पर देख लीजिए आपको एक एक करके सारे स्क्रू को जो है निकाल लेना है। निकालने के बाद आपको ये वाला जाली को भी बाहर निकाल लेना है। और दोस्तों कुछ स्क्रू आपको जो है रिंगर बॉक्स पे भी दिखेगा, तो यहाँ पर देख लीजिए जो स्क्रू है इसको हम साइड में रख देते हैं। देख लीजिए हमारा स्क्रू पे इसको हमने साइड में रख दिया हूँ। साइड में रखने के बाद यहाँ पर देख लीजिए आपका ये वाला display का कनेक्टर है, तो इसको आपको इस तरह से जो है डिस्कनेक्ट कर लेना है पीसीबी बोर्ड से। डिस्कनेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको जो है ब्लोअर मशीन की मदद से इसमें हीट लगाना है। हीट लगाने का फ़ायदा ये है दोस्तों कि हमारा जो ग्लू होता है वो गर्म होने की वजह से जो है पिघल जाएगा और हमारा जो फोल्डर है वो सही तरीके से फ़ोन के अंदर से बाहर निकल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर चलिए आपको एक ब्लेड ले लेना है, इसको जो है इस तरह से आपको अंदर डाल देना है ब्लेड को हल्का सा। और डालने के बाद दोस्तों आप दूसरे टूल्स की मदद से इसको जो आसानी से खोल सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात इसमें नहीं है। तो यहाँ पर चलिए मैं आपको खोल कर भी दिखाने वाला हूँ। देख लीजिए दोस्तों ये हमारा फोल्डर है। अब मैं जो है इसकी मदद से जो है इसको पूरा खोल लेंगे फोल्डर को। देख लीजिए ये फोल्डर आपको जो है दोस्तों आसानी से खोल लेना है। देख लीजिए ये बिल्कुल टूट चुका है फोल्डर खोलते वक्त, ठीक है। बहुत सारे फ़ोन का जो है दोस्तों फोल्डर जो खोलते खोलते वक्त जो है टूट भी जाता है। ऐसे भी ये फोल्डर कोई काम का नहीं है तो आप इसको नॉर्मली ऐसे भी खोल सकते हैं, कोई दिक्कत इसमें नहीं है। देख लीजिए मैं डी प्लस ग्लास पर जो प्लास्टिक का एक लेयर है तो दोस्तों लेयर की मदद से जो है आपको display को इस तरह से खोल लेना है। यहाँ पर देख लीजिए मैं खोल रहा हूँ।
और खोलने के बाद दोस्तों मैं आपको आगे का प्रोसेस बताने वाला हूँ किस तरह से आप फोल्डर को जो है अपने फ़ोन के अंदर पे लगा सकते हैं। और मैं आपको प्राइस की भी जानकारी यहाँ पर देने वाला हूँ। अगर दोस्तों वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और अगर आप चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि हम इसी तरह का यूजफुल कंटेंट आप लोगों के लिए लेकर आते रहता हूं दोस्तों। और अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो किसी चीज़ का, अगर आपको कोई भी पूछनी हो दोस्तों तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई देने की कोशिश जरूर करूँगा। तो यहाँ पर चलिए मैं फोल्डर को सबसे पहले निकाल लेते हैं। और फोल्डर को निकालने के बाद दोस्तों मैं आपको आगे बताने वाला हूँ किस तरह से आप अपने फ़ोन के अंदर पर display लगा सकते हैं और कितना रुपया खर्चा आ सकता है आपको मार्केट पर display लगाने का इस वाले फ़ोन का। तो यहाँ पर देख लीजिए मैंने खोल दिया हूँ दोस्तों। देख लीजिए आपको जो है इतना सा करने के बाद आपको रिंगर बॉक्स का जो स्क्रू है वो सारे स्क्रू को आपको जो है एक एक करके खोल लेना है दोस्तों। और खोलने के बाद आपको जो है display का जो फ्लेक्स है वो आसानी से निकल जाए। देख लीजिए हमारा रिंगर बॉक्स है, तो चलिए इसको हम निकाल दिए हैं। निकालने के बाद दोस्तों मैं जो है इसको चलिए साइड में रख देते हैं। देख लीजिए स्पीकर है हमारे, और यहाँ पर देख लीजिए आप जो फोल्डर आपका आसानी से यहाँ पर निकल चुका है। देख लीजिए ये जो फोल्डर देख रहे हैं दोस्तों, ये फोल्डर भी मार्केट का लगा हुआ फोल्डर था, ओरिजिनल नहीं था। उतना सा करने के बाद दोस्तों आपको जो है फ्रेम को चारों ओर अच्छे तरीके से क्लीन कर लेना है। जो भी आपका डस्ट वगैरह है सारा कुछ आपको अच्छे तरीके से क्लीन कर लेना है। अगर आप अच्छे तरीके से क्लीन नहीं करेंगे तो आपका जो नया वाला display है वो सही तरीके से आपके फ़ोन के अंदर फिर बैठेगा नहीं, इसलिए आपको सही तरीके से क्लीन कर लेना है। ब्रश वगैरह आपको इस तरह से लगा कर आपको अच्छे तरीके से क्लीन कर लेना है, ठीक है। क्लीन करने के बाद दोस्तों देख लीजिए जो फोल्डर है हमारा, यहाँ पर सबसे पहले हम हम लोग जो फोल्डर को यहाँ पर लगाएंगे। देख लीजिए क्राउन का थ्री पॉइंट जीरो है दोस्तों, इसका फोर पॉइंट जीरो भी आता है। सी एस टू का फोल्डर है दोस्तों, देख लीजिए कंपनी का नाम दोस्तों सी एस टू है। एक क्राउन उसका जो है display का नाम है दोस्तों क्राउन थ्री पॉइंट जीरो। यहाँ पर देख लीजिए यहाँ पर जो है आपको ग्लू लगा लेना चारों चारों ओर अच्छे तरीके से। यहाँ पर देख लीजिए ग्लू दोस्तों आपको जो है सेंसर पे और आपका जो फ्रंट कैमरा है उसमें आपको ग्लू नहीं लगाना है, नहीं तो बहुत बार क्या होता है दोस्तों कि बहुत बंदा जो है display को चेंज करके लाते हैं मार्केट से, लेकिन जो कभी कभार क्या होता है कि वो जो किसी को फ़ोन करते हैं या फिर किसी का फ़ोन आता है तो display का लाइट जो है बंद हो जाता है। वो इसलिए होता है क्योंकि जो ग्लू होता है, जो लट्ठा होता है हमारा, वो जो सेंसर पे चले जाता है display लगाते वक्त, तो वो चीज़ का आपको ध्यान रखना है। आपका जो दोस्तों ग्लू है तो आपको जो है स्पीकर पे नहीं देना है, जो आपका ईयर स्पीकर है सामने फ्रंट कैमरा है दोस्तों, और आपका जो सेंसर है उसमें आपको थोड़ा सा भी ग्लू नहीं लगाना है, नहीं तो आपका जो है फ्यूचर में फिर प्रॉब्लम आता रहेगा, तो चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर चलिए मैंने चारों ओर जो है अच्छे तरीके से जो है इस पर ग्लू लगा दिया हूँ। और ग्लू लगाने के बाद देख लीजिए यहाँ पर आपको एक स्टिकर दिखेगा display के साइड में कॉर्नर पे, जैसे कि देख सकते हैं आप। ये स्टिकर जो है दरअसल वारंटी के लिए होता है दोस्तों, टेस्टिंग गारंटी के लिए होता है। अगर आप ये वाला स्टिकर को काट देंगे तो आपका जो टेस्टिंग गारंटी खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर चलिए आपको एक लेयर दिख जाएगा display के पीछे में, देख लीजिए ये आपको ये वाला लेयर को आपको निकाल देना है बाहर की ओर इस तरह से। वो वाला लेयर निकालने के बाद दोस्तों देख लीजिए आपको एक और लेयर दिखेगा।
देख लीजिए इसको भी आपको इस तरह से निकाल देना है। और निकालने के बाद दोस्तों आपका जो फ्लेक्स है display का, उसको आपको जो है display के पीछे में अच्छे तरीके से आपको चिपका देना है। यहाँ पर चलिए मैं चिपका देता हूँ। देख लीजिए इसमें जो है पहले से ही ग्लू होता है एक स्टिकर टाइप का, तो यहाँ पर देख लीजिए इस तरह से आपको चिपका देना है। चिपकाने के बाद दोस्तों वो वाला स्टिकर जो आप देख रहे हैं साइड में, देख लीजिए एक कागज़ का होता है, तो इसको आपको काट देना है। जब जब तक आप इसको नहीं काटेंगे तो आपको जो फोल्डर वो सही तरीके से आपके फ़ोन फ़ोन के अंदर जो है नहीं बैठेगा। यहाँ पर इसको काट देना है। जैसे दोस्तों अभी इसको काटे, इसका जो टेस्टिंग गारंटी खत्म हो चुका है, दुकानदार आपको जो है रिटर्न नहीं लेगा। अगर फोल्डर पर कोई प्रॉब्लम निकल जाता है तो दुकानदार आपसे और रिटर्न नहीं लेगा, इसलिए वो वाला स्टिकर को दिया जाता है। लेकिन हमारा जो फोल्डर है वो मैंने पहले चेक कर लेता है, यहाँ पर मैं आपको अभी लगा के दिखाने वाला हूँ। देख लीजिए मैंने इसमें लगा दिया हूँ, लगा कर आपको स्विच ऑन करके मैं अभी दिखाने वाला हूँ कि हमारा जो फोल्डर है वो कितना अच्छा है, वो आप, आपको जो है इस वीडियो पर दिख जाएगा। तो यहाँ पर देख लीजिए इस तरह से जो आपको लगा लेना है दोस्तों, कनेक्टर को इस तरह से आपको लगा लेना है। लगाने के बाद दोस्तों यहाँ पर जो है मैं बैक बैक गिलास का भी फिलहाल नहीं लगाएंगे, ठीक है, क्योंकि इसलिए नहीं लगाएंगे जो हमारा ग्लू है वो फिर सूख जाएगा और बैक गिलास को हम बाद में लगाएंगे। सबसे पहले हम लोग रिंगर बॉक्स को लगा लेते हैं, सारा स्क्रू को एक एक करके लगा लेंगे। लगाने के बाद जो ऊपर का जो जाली था, हमारा जो सपोर्ट था, उसको भी हम लोग लगा लेंगे दोस्तों। लगाने के बाद जो है हम लोग इसमें कुछ रबड़ बैंड वगैरह लगा देंगे, क्योंकि जो आपका जो ग्लू होता है वो सूखने में जो है दो से तीन घंटे का समय लेता है, इसलिए आपको जो है वो सारा कुछ कर लेना। देख लीजिए ये वाला जाली को भी चलिए हम लगा देते हैं। और लगाने के बाद यहाँ पर मैं अभी फ़ोन को स्विच ऑन करके देखने वाला हूँ कि हमारी जो display है वो प्रॉपर वर्क कर रहा है या फिर नहीं कर रहा है। और दोस्तों वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, और अगर आप चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लें, क्योंकि हम इसी तरह का यूजफुल कंटेंट आप लोगों के लिए लेकर आता रहता हूँ। देख लीजिए आपको जो एक एक करके सारे स्क्रू को जो आपको लगा लेना है, जो जो आपने खोले थे दोस्तों फ़ोन के अंदर से सारा कुछ आपको लगा लेना है। हमारे जो अभी दोस्तों बैक गिलास है उसको हम बाद में लगाएंगे, ठीक है। सबसे पहले मैं यहाँ, यहाँ पर जो है आपको चेक करके अभी दिखा देता हूँ। देख लीजिए यहाँ पर मैं आपको चेक करके अभी फिलहाल दिखा देता हूँ। देख लीजिए दोस्तों फ़ोन हमारा चालू हो चुका है और यहाँ पर देख लीजिए हमारे जो टच है बिल्कुल प्रॉपर वर्क कर रहा है। display का ब्राइटनेस भी आप देख सकते हैं कितना अच्छा क्वालिटी का फोल्डर है ये। देख लीजिए ब्राइटनेस भी हमारा कम ज़्यादा कम ज़्यादा हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। देख लीजिए ये वाला लेयर आपको जो निकाल देना है दो से तीन घंटे के बाद जो आपको देख लीजिए ये वाला लेयर को आपको निकाल देना है। बस दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये सारा कुछ जो है समझ में आ गया होगा। बस दोस्तों मिलते हैं कोई एक नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, फिर आपसे मुलाकात होगी।